हलो वर्ड माइनेम वसीम एंड फुल स्टेक वाब डवलपर यार ओल्मोस डेड़ साल हो चुका है वर्क फ्रोम होम करते हुए तो अपनी प्रोड़क्टिविटी को इनहेंस करने के लिए और हम इसा मोटिवेटेड रहने के लिए मैंने अभी अपने डेस्क को अप्ग्रीड क्या है इनकेस अगर आप एक रिटर्निंग व्यूवर है तो आपको पता ही होगा हमारे पुराने सेटप के बारे में राइट तो आज की इस वीडियो में मैं हर एक डिवाइस के बारे में आपको बताऊंगा जो कि मैंने खरी दिये विद दियर प्राइसेज ओकी कि मैं जो प्रहाओ कि दो कुछिर्ट में बताऊंगा जो कि मैं एक हैachtet वाइसेजिद ओक के बाउसाग औरे में आपको रहां हैं हैं बाइसेतात। झाल झाल प्राइस मुझे लगी थी 10,000 रुपे आल इन अराउंड तीन अफते पहले अभी अभी इस मॉनिटर को मैंने सिंपलिक क्या किया अपने Macbook Air के साथ connect कर लिया वाया HDMI के वल उके इस मॉनिटर को मैं और इसा पर्सनली फिल हो रहा है कि हां मेरी जो प्रोडेक्टिविटी है वो day by day इंक्रीज हो रही है अब होता क्या है कि न जब हम प्रोग्रामिंग करते है तो हमें कर लिया तो इसनी क्यों ओपन का लियाथ तो जो कृती और पारे में तो वह भी सुमूथली और बहूत अदेट कर पाता मथ क्योंकि इतनी wide screen है तो जो frames होते हैं, जो files होती है, जो media files हम use करते है, वो थोड़ी easy to use हो जाती है, easy to access हो जाती है, तो no doubt productivity enhance होती ही होती है, Keyboard and mouse I'm using of Dell, these are wireless keyboard and mouse and it cost me around 1300 रुपीज, This laptop stand comes with a mobile stand actually and that is why I bought it, it cost me around 600 रुपीज, This mousepad or you can say desk mat, it cost me around 750 रुपीज, इसका plus point क्या है कि नाई, एक तो यह डोनों तरफ से use हो सकता है, Double sided है, दूसरा यह waterproof है, तो आप गिले कपड़े से इसको यूज़ गरना चाहिए, तो कर सकते हैं, कोई खास परक पड़ेगा है, Okay, for the sound I am using MXD wireless earphone, इसको मैंने अपने local market से purchase किया था, all in around 700 रुपीज में, इसके हो सकता है, आप इससे भी कम में purchase कर लें, इसके अलावा जितने भी items मैंने आपके साथ शेयर किया है, यह सभी online available है, इस सभी के link आपको निचे description में बग जाएंगे, In case you wanna buy it, then go for it, last item in the list is my chair, It is an ergonomic chair which is specially designed for the programmers, Basically, वो लोग जो की 8-10 गंटे system के आगर बेट के काम करते हैं चाहिए, प्रोगर्मिक रहे हैं उनके लिए ही specially designed किया गया, तो almost एक अफते से मैं इसको यूज कर रहा हूं तो अभी तक तो सब कुछ सही जा रहा है, सब कुछ मुझे ठीक ही लग रहा है इस chair में, यह chair मैंने अपने local market से ही purchase किया था और around 3000 लुपीज में बुझे पढ़ गया था, अब आप देख लीजी आप जिस chair में रहते हैं वहां से आपको कितने में पढ़ता है या फिर online तो है ही, तो चलो फिर इस वीडियो को तब यहीं अंड करते हैं और कुछ बचाने यह दिखाने के लिए, जाते जाते वीडियो को like जरू कर देना और साथ चैनल को subscribe भी कर लेना for the other valuable content, तो चलो फिर see you, bye-bye.